हेलो फ्रेंड्स, देखिए इस वीडियो में अनिल सिंह जी ने एक अच्छी बात बताई है कि कहाँ पर कितने पद हैं। अब उनका अगला कदम क्या होगा यूपी टीजीटी पीजीटी एग्ज़ाम को लेकर के, या अन्य कोई भी भर्ती से संबंधित कुछ जो समस्या आई हुई हैं <clears throat> उनके संबंध में उनका अगला कदम क्या होगा, आइए अब हम उनसे ही जानते हैं।
सभी साथियों को नमस्कार, सुप्रभात। मित्रों, उपस्थित हूं आप लोगों के बीच में जिस जानकारी को लेकर के लगातार युवा मंच टीम, जिस मुहिम को लेकर के लगातार युवा मंच टीम संघर्ष कर रही है, आज उसका आपको मैं प्रमाण भी दिखाऊंगा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के एक लंबे अरसे से कवायद चल रही है और अभी तक वो कवायद पूरी नहीं हुई थी। युवा मंच टीम के द्वारा पहले ही आपको बता दिया गया था, तीन दिन दो दिन पहले कि ड्राफ्ट बन करके तैयार हो गया है, सारी प्रक्रिया तेजी से चल रही है। आप लोगों का दबाव, सोशल मीडिया का दबाव लगातार सरकार को देखने को मिल रहा है और सरकार सक्रिय भी है। जिस शिक्षा सेवा चयन आयोग को सरकार 2019 में नहीं गठित कर पाई थी या नहीं बना पाई थी, उसको लेकर के एक लंबी कवायद चल रही थी, आप लोगों ने देखा रहा होगा, जिसको लेकर के युवा मंच टीम ने एक लंबा आंदोलन प्रदर्शन भी किया। और आपको बता दें कि फिर सरकार को जो है ज़्यादा विसंगतियां दिखने पर यह लगा कि पुराने ही आयोगों से भर्ती प्रक्रिया को शुरू कर दिया जाए, जिसको लेकर के एक लंबी वैकेंसी आपने देखा होगा, पंद्रह हज़ार एक सौ अट्ठानवे पदों का टीजीटी, दो हज़ार दो पदों का असिस्टेंट प्रोफेसर, और आपको बता दें कि अड़सठ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, अड़सठ सौ तो नहीं, वो पहले हो गई थी, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती। और आपको बता दें कि अभी हाल ही में जूनियर की भर्ती आई है। तो एक बड़ा कार्य हुआ। अब सवाल इस बात का है कि प्रदेश में पदों के खाली होने की बात आप लोग जानते ही हैं, बहुत ज़्यादा पद खाली हैं और उसको लेकर के हम लोग जो है लड़ने की कवायद में हैं। फिलहाल लड़ने की कवायद में तो हैं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा सटीक सीट वृद्धि को लेकर के हमारी लड़ाई है, तदर्थ शिक्षकों के पदों को लेकर के हमारी लड़ाई है, और विधानसभा में जो माध्यमिक शिक्षा मंत्री के द्वारा आंकड़ा पेश किया गया था, बेसिक शिक्षा मंत्री के द्वारा जो आंकड़ा पेश किया गया था, उसको लेकर के हमारी लड़ाई है। साथ ही साथ पुलिस भर्ती पर लगातार बयानबाजी आप लोग देख ही रहे हैं। सरकार आए दिन बयानबाजी करके बगल हो जाती है, उसकी भी लड़ाई हम लोगों की है। अधीनस्थ जिसको यूपी ट्रिपल एस सी कहते हैं, कई भर्तियां लंबित हैं, उसको भी लेकर के साथ ही साथ जो पद खाली है उसको भरने को लेकर के एक लंबी लड़ाई लड़ने की योजना बनाई जा रही है। ऐसे में तमाम गुट आपको गुमराह करेंगे, तमाम गुट दो दिन पहले आंदोलन कर देंगे, तमाम गुट एक दिन पहले आंदोलन कर देंगे, जिससे कि आपकी मनसा, आपकी योजना सफल ना हो सके। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होना है, क्योंकि उत्तर प्रदेश का नौजवान, उत्तर प्रदेश का युवा इस बात को जान चुका है, इस बात को समझ गया है कि आखिर हकीकत लड़ाई कैसे लड़ी जाती है। युवा मंच कार्यकर्ताओं के ऊपर आपने देखा होगा कई बार मुकदमे, जेल जाना, यहाँ तक कि आप लोगों ने देखा होगा प्रशासनिक कार्रवाई भी हुई थी। तो ऐसे में संघर्ष ऐतिहासिक होगा, बस आपको थोड़ा सा कमर कसने की ज़रूरत है। आपको बता दें कि राजधानी लखनऊ से बड़ी खबर है, जिसे हो सकता है हर साथी के पास पहुंचने में थोड़ा समय लगे। उसके पहले मैं आप लोगों को दिखा दूं कि शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन को लेकर के जो युवा मंच टीम लगातार दावा कर रही है, वो सारे दावे सच निकल रहे हैं। उसी को मैं आप लोगों के बीच में रखना चाहता हूं। पहले उसको देख लीजिए, फिर आगे मैं चर्चा करता हूं। उसके पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग वीडियो को शेयर भी थोड़ा कर दिया करिए, ताकि हमारी आपकी आवाज़ दबने न पाए। ये आपका सहयोग ही हमारा सबसे बड़ा उत्साह है। सीधे आप लोग देख सकते हैं लखनऊ के गलियारे से, राजधानी से जो है खबर समाचार पत्रों के माध्यम से अब आ गई है, क्योंकि ज़्यादातर लोग समाचार पत्रों पर भरोसा ज़्यादा करते हैं। सवाल इस बात का है कि उनको कुछ चीज़ें लिखित और प्रमाणिक चाहिए, और ज़रूरी भी है, क्योंकि कई बार समाचार पत्र भी फेल हो गए हैं, तो आम जनता की क्या औकात है। तो अब देखिए, शिक्षा सेवा आयोग का गठन जो होना है उसका ड्राफ्ट तैयार हो गया है। आप ध्यान से देखिए, स्क्रीन पर लिखा हुआ है, प्रदेश में शिक्षकों व प्रधानाचार्यों के चयन के लिए बनने वाले शिक्षा सेवा चयन आयोग, ध्यान से देख लीजिए कि नए विधेयक का ड्राफ्ट तैयार हो चुका है। नगरीय निकाय चुनाव की आचार संहिता समाप्त होते ही सरकार को इसे सौंप दिया जाएगा। राज्य सरकार ने बीते 2 मई को शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक का नया ड्राफ्ट तैयार करने के लिए 12 सदस्यीय टीमों को गठित किया था, जिसमें माध्यमिक का, हायर का, पीएनपी का, अल्पसंख्यक आज तमाम विभाग के लोग थे। अब इसको क्या बताया जाए, आप लोग तो जानते ही हैं। तो ये ड्राफ्ट तैयार हो गया है और सरकार शिक्षक चयन के लिए, चाहे वो जिस डिपार्टमेंट के हो, चाहे मेडिकल डिपार्टमेंट के शिक्षक हों, चाहे जो है जिस डिपार्टमेंट के शिक्षक हो, शिक्षक बनाने के लिए जो तमाम लोग कह रहे थे कि एलटी की परीक्षा लोक सेवा आयोग कराएगा, तो वो सब चीज़ें भ्रम दिमाग से निकाल दीजिए। जब तक शिक्षा सेवा चयन आयोग नहीं बनेगा तब तक एलटी का विज्ञापन नहीं आएगा। अब कितनी जल्दी करेगी सरकार यह तो दावा नहीं किया जा सकता है, लेकिन हमें आपको थोड़ा सा सक्रिय रहना है और थोड़ी सी सक्रियता हमारी आपकी जो है निश्चित तौर पर सरकार पर एक मॉरल दबाव बनाती है और मॉरल दबाव बनाने पर ही हम लोगों को जो है सफलता मिल सकती है। तो जो भी साथी हैं, सभी साथियों से मैं यही कहना चाहूँगा कि आप लोग हर हाल में सोशल मीडिया पर सक्रिय रहें। जो वीडियोज आपको कहे जाते हैं शेयर करें, शेयर करिए, क्योंकि युवा मंच यूट्यूब चैनल को आधिकारिक वर्ग ज़्यादातर देखते हैं, क्योंकि वो युवा मंच से जुड़े हुए हैं। युवा मंच की हर एक एक्टिविटी, हर एक गतिविधि छात्रों के बीच में पहुंचे न पहुंचे, लेकिन प्रशासन की नज़रों में हर हाल में पहुंच जाता है। प्रशासन चौकन्ना रहता है कि युवा मंच की अगली रणनीति क्या है, युवा मंच क्या करने जा रहा है, क्योंकि युवा मंच ने कई ऐसे ऐतिहासिक संघर्ष किए हैं जिसको बार-बार बताना मैं उचित नहीं समझता हूँ। यही कारण है कि युवा मंच के कार्यकर्ताओं पर सरकार की कार्रवाई, सरकार की दंडात्मक कार्रवाई कह लिया जाए तो होता की जाती है। जेल जाना, जेल भेजना, मुकदमे करना, डंडे बरसाना, ये सब चीज़ें आम हो गई हैं युवा मंच, क्योंकि युवा मंच टीम पूरी ईमानदारी के साथ छात्रों के हक और अधिकार के लड़ती है। हाँ, थोड़ा सा सेल्फीबाजी में या दिखावापन नहीं है, यह बहुत अच्छी बात है। जितने भी युवा मंच से जुड़े साथी हैं उनका मैं आजीवन आभारी रहूंगा कि आपने जब भी संघर्ष किया है, एक ऐतिहासिक संघर्ष किया है और आपके संघर्ष ने एक इबादत लिखी है। तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई जो भी युवा मंच से जुड़े हैं और जो भी साथी हैं। तदर्थ शिक्षकों को लेकर के हमारी लड़ाई जारी है और उसके नतीजे भी आप लोगों के सामने आ रहे हैं। और उम्मीद करिए कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन होने के बाद विज्ञापन भी रद्द हो सकता है और विज्ञापन रद्द होगा तो निश्चित तौर पर मैं आपको दावे के साथ कहता हूं कि सीटों को जुड़वा करके ही मानूंगा। हालांकि न्यायालय में भी वाद हमारा चल रहा है, लेकिन दावा तो नहीं किया जा सकता है कि अगर विज्ञापन नहीं रद्द हुआ तो सीटें हम जुड़वा पाएंगे, क्योंकि अब न्यायालय क्या कहता है क्या नहीं कहता है। अगर न्यायालय ने टिप्पणी कर दी तो निश्चित तौर पर तदर्थ की सीट जुड़ जाएगी। लेकिन आप लोगों का अगर साथ रहा तो आंदोलनात्मक प्रक्रिया के तहत हम लोग इस लड़ाई को जीत सकते हैं, सरकार पर मॉरल दबाव बना सकते हैं। और आपको बता दें कि मॉरल दबाव बनाने से ही सफलता मिलती है। मॉरल दबाव अगर आप बना ले गए तो दुनिया की कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती है। जैसे एल टी जी आई सी की लिखित परीक्षा कभी नहीं हुआ करती थी, युवा मंच टीम ने जब सरकार पर दबाव बनाया, 4 जून 2017 को जब प्रदेश के मुखिया योगी आदित्यनाथ जी से मुलाकात हुई थी, तो जितने भी हम लोगों के मुद्दे थे उस पर सरकार गंभीरता से विचार करके उस पर उचित निर्णय लिया और जो हम लोगों ने चाहा था सरकार को वही करना था। संविदा में आप लोगों ने देखा होगा, तो बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। जो कई साथी ऐसे हैं जो एक अरसे से युवा मंच टीम से जुड़े हैं, वो युवा मंच के संघर्ष को जानते हैं कि युवा मंच टीम जितना कहती है उससे 10 कदम आगे करके दिखाती है। तो युवा मंच टीम पर लोगों का भरोसा बढ़ा हुआ है और एक उम्मीद भी है कि आप सभी को मित्रों सफलता मिलेगी। हमारी शुभकामनाएं हैं कि आप सब जल्द से जल्द अपने सपने को साकार करिए और अपने माता-पिता की उम्मीदों पर खरे उतरिए। तो मैं चाहूँगा कि आप वीडियो को शेयर कर दीजिए और सबको बता दीजिए कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग पर लगातार कार्रवाई हो रही है, लगातार प्रगति देखने को मिल रहा है, जिससे उम्मीद की जा सकती है कि टीजीटी पीजीटी की परीक्षा अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक हो सकती है। तो आप लोग पढ़ाई भी करते रहिए और लड़ाई में अपना योगदान देने के लिए कमर कस लीजिए। इसी के साथ सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। मैं आपके संघर्षों का साथी अनिल सिंह।
हेलो फ्रेंड्स, जीवन में कितनी भी कठिनाई हो, कि कैसी भी परिस्थिति हो, उसका हमें सामना करना चाहिए।